नमस्कार मैं हूँ असभी के साथ तान्य गुपता आज जो हम आपको खबर सुनाने वाले हैं उसको सुनकर आप खड़े होकर जैहिंद कहने पर और सल्लूट करने पर मजबूर हो जाएंगे ये खबर है एक सैनिक को लेकर आप एक सैनिक को सैना से बाहर कर सकते हैं लेकिन सैनिक के भीतर से सैना का जज़बा नहीं इसे सही साबित कर दिखाया है 74 साल के रिटायर सैनिक CBR प्रसाद ने सैनिक अपने देश के लिए सर्वस्व नियोच्छावर करता है और ये बात पूरा देश जानता है एक सैनिक केवल सीमा पर रहते हुए ही देश ये सुरक्षा और सेवा नहीं करता बलकि रिटायर होने की बाद भी उसका ये ज़स्बा कायम रहता है एर फोर्स के एक रिटायर्ड कर्मी को अपनी काम और अपने विभाग से इतना प्यार हुआ कि उसे अपनी जिंदगी भर की कमाई दान कर दी चोहतर साल के सीबियर प्रसाद में रक्षा विभाग को एक करोड आठ लाक रुपे दान दिया है दिल्चस बात ये है कि सीबियर प्रसाद ने एर फोर्स में 108 महीने यानि की मात 9 साल ही काम किया है सीबियर प्रसाद ने बताया 9 साल के बाद मैंने एर फोर्स छोड़ दिया क्योंकि इंडियन रेलवे मुझे अच्छी नौकरी दे रहा था दुर्भागी ये है कि वह वो नौकरी नहीं कर पाए उसके बाद उन्होंने अपने जीवन यापन के लिए पॉलटरी फार्म का बिजनर शुरू कर दिया अच्छी बात ये रही कि इसमें उन्हें बहुत बड़ी कामयाबी मिली अपने दायत्व को पूरा करने के बाद मैंने सोचा कि मैंने रक्षा विभाग से जो कुछ पाया है मुझे वापस देना चाहिए इसलिए मैंने एक करोड आठ लाक रुपे रक्षा मंत्राले को दान देने का फैसला लिया है सीबेर प्रसाद ने रक्षा मंत्री राजना सिंग से मुलाकात की और उन्हें एक करोड आठ लाक रुपे का चेक दिया प्रसाद नौ साल तक वायू सेना में रहे और फिर तीस साल से जादा समय अपनी मुर्गी पालन यानि की पॉलटरी फार्मिंग से केंदर चलाया समाज को कुछ देने की ललक में उन्होंने एक स्पोर्ट्स यूनिवरस्टी भी स्थापित की थी जब उनसे पूछा गया कि परिवार ने उनके इस फैसले का विरोध किया तो उन्होंने कहा बिल्कुल भी नहीं सीवियर प्रसाद ने बताया कि उन्होंने अपनी संपत्नी का दो प्रतिशत अपनी बेटी को दिया और एक प्रतिशत अपनी धरम पत्नी को दिया बाकी का 57 प्रतिशत उन्होंने समाज के लिए ही समाज की बहतरी के लिए लगा है CBR प्रसाद देश के लिए एक आदर्श मिसाल पेश हुए हैं पूरे देश उनके इस महान कारे की सरहाना कर रहा है तो ऐसे जबाद सैनिक के लिए एक बार खड़े होकर दिल से सल्लूट करे और ये खबर जैसे आई है कि सैना हमारे ले इतना कुछ कर रही है तो उनका सम्मान करना हमारा एक करतब वेवन्द है मैं फिर लौचूंगी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के साथ तब तक बने रहे हमारे चैनल के साथ